जैव विविधता biodiversity पार्ट वन। जैव विविधता से तात्पर्य है पृथ्वी पर उपस्थित समस्त जीव जंतुओं के बीच के अंतर का। यानी कि हमारी पृथ्वी पर अनेक प्रकार के पेड़ पौधे हैं, अनेक प्रकार के जीव जंतु पशु पक्षी पाए जाते हैं और इन्हीं की वजह से पृथ्वी का जो पर्यावरण है वो संतुलित रूप से पाया जाता है। तो जैव विविधता यानी कि इतने सारे पशु पक्षी और जीव जंतु मिलकर ही जैव विविधता को बनाते हैं। इस चैप्टर में हम सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ biodiversity यानी कि जैव विविधता क्या है इसकी परिभाषा समझेंगे। लेवल्स ऑफ biodiversity यानी कि कितने स्तर पर जैव विविधता पाई जाती है। क्यों हमारा देश भारत एक mega biodiverse कंट्री है, यानी कि इतना जैव विविधता से पूर्ण देश भारत है, तो क्यों है, इसके कारणों को भी हम समझेंगे, जैसे बायोजियोग्राफिकल जोन्स ऑफ india. दूसरा biodiversity के hotspots, hotspots मतलब ऐसे क्षेत्र जहां पर biodiversity या जैव विविधता बहुत ज्यादा मात्रा में है। एंडेमिक प्रजाति यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजाति जो एक ही स्थान पर पाई जाती है और कहीं नहीं मिलती। endangered species ऑफ india यानी कि ऐसी प्रजातियां जो विलुप्त होने के कगार पर हैं। iucn एक अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है और उसके द्वारा रेड लिस्ट दी जाती है, जिसके अंतर्गत हमें पता चलता है कि कौन सा जीव जंतु अभी खतरे पर है और कौन सा अभी सेफ जोन में है। फिर इसके बाद हम चर्चा करेंगे वैल्यू ऑफ biodiversity यानी कि जैव विविधता के महत्व को हम समझेंगे। तो जैव विविधता होने की वजह से ही पर्यावरण संतुलन बरकरार है और काफी सारे पशु पक्षी हमें आर्थिक रूप से भी मदद पहुंचाते हैं। काफी सारे पशु पक्षियों से हमारे सामाजिक मूल्य, नैतिक मूल्य, सौंदर्य मूल्य और बहुत सारी जानकारी हमें प्राप्त होती है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे सेक्रेड ग्रूव्स की, यानी कि ऐसे पवित्र वन जिनको अभी भी भारत में काफी जगह पूजा जाता है। इस वीडियो में हम यही तीन टॉपिक्स कवर करेंगे। बाद की वीडियोस में आप देख सकते हो हम डिस्कस करेंगे थ्रेट्स टू biodiversity यानी कि biodiversity या जैव विविधता को क्या-क्या खतरा है। दूसरा, biodiversity को बचाने के लिए यानी कि जैव विविधता को बचाने के लिए क्या-क्या हम संरक्षण के मेजर्स उठा सकते हैं या कैसे संरक्षण कर सकते हैं। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे केस स्टडीज जैसे कि project tiger, project elephant, vulture breeding programme और अन्य ऐसे प्रोजेक्ट्स या ऐसे मूवमेंट जो हमारे देश में जैव विविधता के ऊपर चल रहे हैं। तो जैव विविधता क्या है? सो, जैव विविधता हम धरती पर देखते हैं इतने सारे पशु पक्षी, इतने सारे रंग बिरंगे फूल पत्ते और साथ ही साथ तितलियां, चिड़ियां, ये सभी जैव विविधता को बनाते हैं। ना सिर्फ धरती पर बट बट अगर हम देखें जल में भी बहुत सारे पशु पक्षी पाए जाते हैं, जैसे कि मछलियां, छोटे छोटे कीट, पौधे, ये सब जैव विविधता को ही बनाते हैं। यानी कि अगर हम परिभाषित करें तो धरातलीय, महासागरीय और अन्य जलीय पारिस्थितिक तंत्रों में जो उपस्थित या उनसे संबंधित तंत्रों में जो जीव पाए जाते हैं उनके बीच में जो विभिन्नता होती है उसी को जैव विविधता कहते हैं।
यानी कि धरती पर, सागर में, जल में जितने भी पशु पक्षी हैं, जीव जंतु हैं, उनके बीच में जो भी अंतर है उसी को हम जैव विविधता कह रहे हैं। Biodiversity is therefore variability of living organisms from all sources including terrestrial, marine and other aquatic ecosystems and ecological complexes of which they are part. तो जो जैव विविधता है वो तीन स्तर पर देखी जाती है। So biodiversity exist at three level. तो ये कौन कौन से है? पहला जेनेटिक लेवल biodiversity यानी कि अनुवांशिक जैव विविधता, दूसरा स्पीशीज लेवल biodiversity यानी कि प्रजाति जैव विविधता, और तीसरा इकोसिस्टम लेवल biodiversity यानी कि पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता। अब अगर हम देखें तो जेनेटिक biodiversity एक ही प्रजाति के जो अलग-अलग सदस्य हैं उनके बीच के अंतर को कहते हैं। अगर हम इंसान प्रजाति को देखें तो इंसान सब अलग-अलग दिखाई देते हैं, सबके बालों का कलर डिफरेंट है, सबकी खाल का कलर डिफरेंट है, हमारा देखने का, सोचने का, विचार करने का सब जो बिहेवियर है वो भी डिफरेंट है। तो जब हम, हम किसी एक प्रजाति के सदस्यों को देखते हैं तो उन्हें सब अलग-अलग हैं, और वो इसलिए अलग है क्योंकि सब में जो जीन्स है या जेनेटिक मटेरियल है जैसे डीएनए, आरएनए, वो सब विभिन्न है। तो जो अनुवांशिक जैव विविधता होती है उसका तात्पर्य है एक ही प्रजाति के जीव का एक दूसरे से भिन्न होना। तो जीवों के अलग प्रकार के होने का कारण है जीन्स यानी कि जेनेटिक मटेरियल जैसे कि डीएनए, आरएनए। तो सभी जो सदस्य हैं चाहे वो एक ही प्रजाति के हो बट सबके जो जेनेटिक मटेरियल है डीएनए, आरएनए वो सब अलग-अलग होगा, और इसीलिए हर किसी का जो अपीयरेंस है, सोचने का तरीका है या खाल का कलर है, स्किन का कलर, बालों का कलर सब अलग होता है। सो, जब एक ही प्रजाति के जीन विभिन्न प्रकार से मिलकर जीवों के अंतर को पैदा करते हैं तो इसको अनुवांशिक जैव विविधता कहते हैं। दूसरा स्तर biodiversity का है स्पीशीज लेवल biodiversity यानी कि प्रजाति जैव विविधता। अब अगर हम अपने आसपास देखें तो हम अनेक प्रकार के पेड़ पौधों को देख पाएंगे, घास को देख पाएंगे, फूल को देख पाएंगे। साथ ही साथ हमारे पर्यावरण में कुछ शाकाहारी जीव भी हैं और कुछ मांसाहारी जीव भी हैं, कुछ चिड़ियाएं भी हैं। तो अलग-अलग अगर हम जीवों को देखें और पेड़ पौधों को देखें तो सब एक दूसरे से अलग है और एक प्रजाति की समृद्धता को बढ़ाते हैं। तो प्रजाति जैव विविधता का मतलब है कि एक स्थान पर पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की प्रजातियां। तो किसी समुदाय में पाई जाने वाली प्रजातियों के अंतर को प्रजाति जैव विविधता कहते हैं। यह प्रजातियों की समृद्धता और प्रचुरता को दर्शाती है, यानी कि कितने प्रकार की प्रजातियां हैं और कितनी मात्रा में प्रजातियां हैं उसको ये जो प्रजाति जैव विविधता है वो दर्शाता है।
अब प्रजाति जैव विविधता को नापने के दो प्रमुख इंडेक्सेस यानी कि मापक हैं, जैसे कि एक है शैनन वीनर इंडेक्स और दूसरा सिम्पसन इंडेक्स। यानी कि हम कैलकुलेट कर कर देख सकते हैं कि किसी स्थान पर कितनी जैव विविधता है। तो एक जो इंडेक्स है, एक इंडेक्स का नाम है शैनन वीनर इंडेक्स। इसमें हमें देखना होता है कि कितने प्रजातियाँ हैं अलग अलग प्रकार की। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हो कि कुछ पेड़ है, एक चिड़िया है, एक हिरण है, एक शेर है, ये सब अलग अलग प्रजातियाँ हैं। साथ ही साथ कितनी मात्रा में है, जैसे जो पेड़ है वो हम देख सकते हैं पाँच हैं, शाकाहारी जो हिरण है एक है। तो अगर हम इन प्रजातियों की एक लिस्ट बनाएँ और साथ में ये कितने नंबर में है, कितनी मात्रा में है, उसकी एक लिस्ट बनाएँ, तो इस इंडेक्स में फिट कर कर हम शैनन वीनर इंडेक्स कैलकुलेट कर सकते हैं और इससे हमें पता चल सकता है कि किसी एरिया में क्या जो जैव विविधता है वो बहुत ज्यादा है या बहुत कम है। तीसरा जो जैव विविधता पाई जाती है वो पारिस्थितिक तंत्र के लेवल पर पाई जाती है, यानी कि इकोसिस्टम लेवल पर पाई जाती है। तो इकोसिस्टम लेवल biodiversity हम मानते हैं कि अलग-अलग पारिस्थितिक तंत्र सब अलग-अलग जो होते हैं वो विभिन्न है, क्योंकि उनमें जो जीव जंतु है वो डिफरेंट है, एबायोटिक कंपोनेंट्स यानी कि अजैविक घटक भी डिफरेंट है। फिर हर कोई हर किसी में एक अलग टाइप का आपको क्लाइमेटिक कंडीशंस मिलेंगी, तापमान अलग होगा, टेम्परेचर अलग है, मॉइस्चर यानी कि आर्द्रता अलग है। तो जैसे कि अगर हम जलीय पारिस्थितिक तंत्र को देखें तो इसमें जो अजैविक घटक है वो है जल, और जैविक घटक में मछलियां, छोटे कीड़े, छोटे एल्गीज यानी कि छोटे प्लांट्स और मगरमच्छ, ये सब मिलेगा। वहीं हम अगर डेजर्ट इकोसिस्टम यानी कि मरुस्थल पारिस्थितिक तंत्र को देखें तो इस क्षेत्र में हम अजैविक घटक के रूप में मिट्टी को पाएँगे और जैविक घटक बहुत ही फर्क होगा, बहुत ही अलग होगा, क्योंकि यहाँ पर सूखा है, बेसिकली ड्राई कंडीशंस हैं, तापमान बहुत ज्यादा है, तो हम कैक्टस यानी कि थॉर्नी प्लांट्स, कांटे वाले पौधे ज्यादा पाएँगे। साथ ही साथ हम देख सकते हैं कुछ स्नेक्स हो सकते हैं वहां पर, कुछ रेप्टाइल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें, जलीय पारिस्थितिक तंत्र कभी भी सेम नहीं होगा, कभी भी मरुस्थल पारिस्थितिक तंत्र के समान नहीं हो सकता। इन दोनों में बहुत भेद है, चाहे वो जीव जंतुओं का भेद हो, चाहे वो क्लाइमेटिक कंडीशंस का भेद हो, चाहे वो भेद जो विभिन्नता है वो अजैविक घटक की वजह से हो। तो जब दो पारिस्थितिक तंत्र बिल्कुल अलग-अलग हैं तो उनके यानी कि हर जब हम किसी दो पारिस्थितिक तंत्र के को कंपेयर करते हैं और उनकी विभिन्नता को देखते हैं तो वो कहा जाएगा पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता।
सेम वे अगर हम देखें ग्रासलैंड इकोसिस्टम यानी कि घास पारिस्थितिक तंत्र, इसमें हम ज्यादातर पाएंगे घास होंगे, छोटे फूल पौधे होंगे, साथ ही साथ शाकाहारी जीव जंतु जैसे जिराफ, जेब्रा ये सब पाए जाएंगे। वहीं अगर हम इसको कंपेयर करें, ग्रासलैंड इकोसिस्टम को कंपेयर करें अगर हम जंगल से यानी कि वन इकोसिस्टम से, तो बहुत विभिन्नता है। वन इकोसिस्टम यानी कि जो वन है वहां पर हम ज्यादातर पेड़ देखेंगे, कुछ शाकाहारी जीव होंगे और ज्यादातर मांसाहारी जीव जैसे शेर होगा। तो जब हम पारिस्थितिक तंत्र को कंपेयर करते हैं तो उनकी असमानता या विभिन्नता को अगर हम दर्शाते हैं तो वही पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता कहलाई जाती है। तो अगर हम एक्वेटिक इकोसिस्टम में देखें तो यहाँ पर जो इकोसिस्टम है वो बड़ा कॉम्प्लेक्स है। कॉम्प्लेक्स इसलिए क्योंकि यहाँ पर इकोलॉजिकल निश डिफरेंट है। इकोलॉजिकल निश का मतलब होता है हर एक प्रजाति की अपनी कुछ फंक्शनल कैपेसिटी होती है और एक पर्टिकुलर हैबिटेट होता है जहां पर वो पाई जाती है। यानी कि अगर हम इसमें मछलियां देखें तो मछलियां पानी में पाई जाएंगी और वो आ, हो सकता है इंसेक्ट को खा रही हो और शाकाहारी जीव जंतुओं को खा रही हो, यानी कि वो एक कार्निवोरस की तरीके से बिहेव कर रही है यहाँ पर। तो इकोसिस्टम में हर एक जीव का अपना एक रोल होता है, अपनी एक फंक्शन करने की कैपेसिटी होती है, उसी को इकोलॉजिकल निश कहते हैं। दूसरा, यहाँ पर जो खाद्य श्रृंखला है वो भी बहुत अलग होगी और और मतलब इकोसिस्टम के कंपैरिजन में। तो इस खाद्य श्रृंखला में हम पाएंगे कि पहले जो एल्गी है या ग्रीन छोटे छोटे प्लांट्स होंगे पानी के, उनको खाएंगे कीड़े, इंसेक्ट्स, और इंसेक्ट्स को खाएंगी मछलियां। तो इससे इस प्रकार भी विभिन्नता है। और अगर हम इसमें देखें तो खाद्य स्तर भी बहुत डिफर करेंगे। तो फाइटोप्लैंक्टन्स यानी कि एल्गी जो पानी में पाई जाती है वो खाद्य स्तर एक बना रहा है। खाद्य स्तर का मतलब है ऐसा स्तर जहां पर ऊर्जा का आदान प्रदान होता है खाद्य श्रृंखला में। दूसरे स्तर पर जू प्लैंक्टन्स आते हैं यानी कि छोटे छोटे इंसेक्ट्स, कीड़े। तीसरे खाद्य स्तर पर छोटी मछलियां, बड़े इससे बाद जो नेक्स्ट खाद्य स्तर चार है उस पर बड़ी मछलियां। तो यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम का जो खाद्य स्तर पहला है वो जरूरी नहीं है कि डेजर्ट में या जंगल में भी सेम हो, वहां पे अलग होगा। तो यानी कि हर एक इकोसिस्टम एक बड़ा लेवल है और इसमें बहुत कॉम्प्लेक्सिटी है, बहुत ज्यादा जटिलताएं हैं जैसे हम देख रहे हैं। फिर चौथा, ये जो इकोसिस्टम्स हैं या पारिस्थितिक तंत्र है, जैसे ये जलीय पारिस्थितिक तंत्र, इसमें जैविक और अजैविक घटक भी अपने क्लाइमेट के अकॉर्डिंग ही होंगे। यहाँ पर पानी में हम मछलियां देख सकते हैं बट जंगल में तो नहीं देख पाएंगे। सेम वे यहाँ पर हम मछलियां देख रहे हैं बट अगर हम मरुस्थल में देखें तो वहां पर तो बड़े हमें ऊंट ही मिलेंगे या फिर हमें कांटेदार पौधे मिलेंगे। तो यानी कि क्लाइमेट के अकॉर्डिंग वो जो पारिस्थितिक तंत्र है या वो जो एरिया है वो एक पर्टिकुलर टाइप की species को ही अलाउ कर रहा है, यानी कि पर्टिकुलर टाइप की जो प्रजातियां हैं उसमें पाई जा रही हैं। यानी कि इकोसिस्टम्स, पारिस्थितिक तंत्र, वो एरिया जहां पर जैविक अजैविक घटक पाए जाते हैं वो सब एक दूसरे से भिन्न होंगे।
तो एक्वेटिक इकोसिस्टम डेजर्ट से अलग होगा, डेजर्ट इकोसिस्टम ग्रासलैंड से और ग्रासलैंड इकोसिस्टम फॉरेस्ट से बहुत विभिन्न होंगे। यानी कि ये पारिस्थितिक तंत्र एक बड़ा लेवल पर जब हम विविधताओं को देखते हैं तो वो इसमें काउंट होती हैं। तो अब इसको परिभाषित हम इस प्रकार कर सकते हैं कि पारिस्थितिक तंत्रों में काफी अंतर है, आवास का अंतर, खाद्य स्तर का, खाद्य जाल और पदार्थ चक्रण का। इन सभी अंतरों को अगर हम शामिल करें तो वही पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता कही जाएगी। तो पारिस्थितिक तंत्र भौतिक घटक जैसे कि तापमान, आर्द्रता, वर्षण आदि में विभिन्नता दर्शाते हैं। तो पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता में हम ज्यादातर उन विभिन्नताओं को इंक्लूड करते हैं जो हम बड़े लेवल पर यानी कि पारिस्थितिक तंत्र के लेवल पर देखते हैं। और पारिस्थितिक तंत्र का मतलब होता है एक ऐसा स्थान जहां पर अजैविक और जैविक घटक एक दूसरे पर आधारित या निर्भर पाए जाएं। तो जैव विविधता के जो लेवल्स हैं या प्रकार हैं उनको हम इस तरह से दर्शाते हैं कि सबसे ऊपर, सबसे बड़ा जो लेवल है वो है इकोसिस्टम लेवल biodiversity. दूसरा लेवल है स्पीशीज लेवल biodiversity, यानी कि जो स्पीशीज लेवल प्रजाति जैव विविधता है वो पारिस्थितिक जैव विविधता के अंदर आती है। और सबसे छोटे लेवल पर प्रजाति के अंदर अगर हम अंतर देखें, यानी कि जैसे इंसान के अंदर अंतर देखें, तो वो होगा जेनेटिक लेवल biodiversity, यानी कि अनुवांशिक जैव विविधता। तो फिर से हम इसको उदाहरण के तौर पर समझ सकते हैं। अगर हम बड़ा लेवल लें जैसे कि इकोसिस्टम लेवल biodiversity, तो सपोज एक जंगल को हम कंपेयर करें किसी पॉन्ड से या तालाब से, तो वो जो अंतर हम देखेंगे दो अलग-अलग एरियाज में, वो कहलाया जाएगा पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता। तो जो वन होगा वहां पर बड़े पेड़ होंगे और बड़े शाकाहारी जीव, मांसाहारी जीव होंगे जैसे शेर, बड़े पेड़। बट वहां जो दूसरा है यानी कि जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है वहां पर हम देखेंगे मछलियां, छोटे-छोटे हरे पौधे। तो ये जो जीव जंतुओं का अंतर दो बिल्कुल अलग स्थानों पे पाया जाता है उसको हम बोलेंगे इकोसिस्टम लेवल biodiversity. अब सपोज हम एक जंगल ले लें और जंगल के जीवों को देखें तो वो वहां पे हाथी भी होगा, वहां पे घोड़ा भी होगा, वहां पे शेर भी होगा। तो ये जो अलग-अलग प्रजातियां हैं ये बनाती है प्रजाति जैव विविधता। अब अगर हम एक ही प्रजाति ले लें, जैसे कि सपोज हम गुलाब ले लें, तो गुलाबों के सबके कलर अलग-अलग होते हैं, जैसे कुछ गुलाब येलो होते हैं, कुछ रेड होते हैं, कुछ ब्लू होते हैं। तो ये जो कलर का डिफरेंस है कि क्यों आया, क्योंकि उनके जीन्स डिफर कर रहे हैं, एक ही गुलाब में अलग-अलग जीन्स हैं। तो ये हो गया जेनेटिक लेवल biodiversity, ठीक है। तो यानी कि जेनेटिक लेवल biodiversity एक प्रजाति के अंदर होती है, प्रजाति जैव विविधता एक पारिस्थितिक तंत्र के अंदर हो सकती है, और पारिस्थितिक तंत्र जैव विविधता सबसे बड़े लेवल पर पाई जाती है।
अब हम नेक्स्ट समझेंगे कि जैव विविधता का क्या महत्व है। तो जैव विविधता का महत्व को समझने के लिए हम दो कैटेगरीज में महत्व को बांट सकते हैं। एक है डायरेक्ट मूल्य यानी कि प्रत्यक्ष मूल्य और दूसरा है इनडायरेक्ट वैल्यू यानी कि अप्रत्यक्ष मूल्य। तो जैव विविधता यानी कि इतने सारे पेड़ पौधे, इतने सारे जीव जंतु हमारे लिए सच्ची में महत्वपूर्ण है बिकॉज़ इनसे हमें प्रत्यक्ष मूल्य प्राप्त होता है। हम इनसे कुछ ऐसा चीज हमें मिलती है जिसका हम डायरेक्ट सेवन कर सकते हैं या डायरेक्ट बाजार में बेच सकते हैं। तो हम दो कैटेगरी में प्रत्यक्ष मूल्य को विभाजित कर सकते हैं। एक है कंजम्पटिव वैल्यू यानी कि उपभोगी मूल्य और दूसरा है प्रोडक्टिव वैल्यू यानी कि उत्पाद मूल्य। वहीं इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट का मतलब हम इन्हें बाजार में तो नहीं बेच सकते, ऐसी चीज जो हमें जैव विविधता से मिलती है, हमें पेड़ पौधों से मिलती है, पर अप्रत्यक्ष रूप में मिलती है। जैसे कि सामाजिक मूल्य, कुछ पेड़ पौधों को हम बहुत पूजते हैं तो, तो हमारे जो ट्रेडिशन है वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा रहे हैं उन्हीं पेड़ पौधों की वजह से। दूसरा एथिकल यानी कि नैतिक मूल्य। इनडायरेक्ट में हम पढ़ेंगे एस्थेटिक वैल्यू यानी कि सौंदर्य मूल्य, ऑप्शनल वैल्यू यानी कि विकल्प मूल्य और एनवायरमेंटल सर्विस वैल्यू यानी कि पारिस्थितिक तंत्र मूल्य। पहला है उपभोगी मूल्य यानी कि कंजम्पटिव वैल्यू। तो कंजम्पटिव वैल्यू का मतलब है कि हम पेड़ पौधों से कुछ ऐसी चीज ले पा रहे हैं जिनको हम डायरेक्टली कंज्यूम करते हैं, डायरेक्टली उनका सेवन करते हैं, जैसे कि भोजन। तो पेड़ पौधों से ही हमें भोजन मिलता है। इतने सारे पेड़ पौधे, मतलब एक लाख से भी ज्यादा ऐसी अलग-अलग प्रजातियाँ हैं पेड़ पौधों की और कृषि की जिनको हम खाते हैं। जैसे कि आम के वृक्ष से हम बहुत सारे आम का फल खा सकते हैं। सेम वे हम इतने सारी चीजें हमें जो मिल रही हैं खाने पीने की, चाहे वो चाहे वो कुछ भी रोटी हो, ब्रेड हो या नॉन वेज आइटम्स हो, ये सब जीव जंतुओं से ही हमें प्राप्त हो रहे हैं। दूसरा, डायरेक्टली हम सेवन कर सकते हैं औषधियों का। तो बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हैं जो हम पेड़ पौधों से निकालते हैं, जैसे पेनिसिलिन नाम की जो मेडिसिन है, एंटीबायोटिक, ये भी पेनिसिलियम नाम के ऑर्गेनिज्म से निकलती है। दूसरा, एक औषधि हम डिजिटैलिन का प्रयोग करते हैं हृदय रोग के लिए, और डिजिटैलिन नाम की औषधि डिजिटैलिस नाम के पेड़ पौधे से निकाली जाती है। फिर कैथरेंथस जो सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है, इसको विनक्रास्टिन, विनब्लास्टिन नाम के कुछ कैंसर, एंटी कैंसरस जो औषधियां हैं उनके लिए प्रयोग किया जाता है। फिर तीसरा हम देखते हैं फ्यूल वुड, यानी कि डायरेक्टली हम पेड़ पौधों से लकड़ियां कलेक्ट करते हैं, लकड़ियों का हम, लकड़ियों का ईंधन को हम जलाकर खाना बनाते हैं रूरल एरियाज में, तो इसी, इसको हम बोलेंगे उपभोगी मूल्य, यानी कि ऐसी कोई वस्तु या कुछ ऐसा पदार्थ जो हमें प्रकृति से मिल रहा है, पेड़ पौधों से मिल रहा है और उसका हम डायरेक्ट सेवन कर रहे हैं।
दूसरा है प्रोडक्टिव वैल्यू। तो biodiversity से हमें उत्पाद मूल्य भी प्राप्त होता है। उत्पाद मूल्य का मतलब यह है कि हम जैव विविधता यानी कि पेड़ पौधे से कुछ ऐसी चीज नई बना रहे हैं जो हम प्रोडक्ट यानी कि उत्पाद के रूप में कंज्यूम कर रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें तो पेड़ों से हम लकड़ियां निकालते हैं और लकड़ियों से हम फर्नीचर कन्वर्ट करके बनाते हैं। तो फर्नीचर जैसे कि चेयर, कुर्सी, मेज, ये सब क्या हो गया? प्रोडक्ट यानी कि उत्पाद। अब इस उत्पाद का एक मूल्य है जिसको हम बाजार में भी बेच सकते हैं और कुछ आमदनी कर सकते हैं। दूसरा एक उदाहरण है, गाय से दूध निकाला जाता है जिसका, जिसको भी उत्पाद के रूप में हम मूल्य ले सकते हैं। फिर काफी सारे ऐसे जीव जंतु हैं जिनका व्यापार भी होता है, जैसे कि हाथी के दांत को निकालकर कुछ स्टैचूज या मूर्तियां बनाई जाती हैं। ये भी एक उत्पाद है, बट इसकी वजह से जो हाथी की संख्या है उसमें कमी आ रही है, तो इसको हमें रोकना भी पड़ रहा है कुछ कानून लाकर। तो उत्पाद मूल्य को हमें सही रूप से यूज करना चाहिए। तो हमारे जो आसपास प्रकृति है, हमारे आसपास जो पेड़ पौधे हैं, उनसे हम कई तरह के, के उत्पाद बना सकते हैं। उत्पाद का एक बाजार में मूल्य होता है, इसी को हम प्रोडक्टिव वैल्यू कहते हैं। अब डायरेक्ट वैल्यू पढ़ने के बाद नेक्स्ट जो biodiversity का महत्व है वो इनडायरेक्ट वैल्यू की वजह से है, यानी कि अप्रत्यक्ष मूल्य। अप्रत्यक्ष मूल्य का मतलब ये है कि हमें जैव विविधता कुछ ऐसी चीजें प्रदान करती है जिसको हम मूल्य में आंकलित नहीं कर सकते, परंतु वो अप्रत्यक्ष रूप से हमारे आ, हमारे मतलब हमारी प्रजाति या इंसान के सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी है। जैसे कि अगर हम कहें सोशल एंड कल्चरल वैल्यू, तो पेड़ पौधों से एक सामाजिक मूल्य जुड़ा हुआ है। हमारे जो समाज है उसकी कई सारे परंपराएं पेड़ पौधों से जुड़ी होती हैं। दूसरा एथिकल वैल्यू यानी कि नैतिक मूल्य पेड़ पौधों से जुड़ा होता है। तीसरा अप्रत्यक्ष मूल्य है सौंदर्य मूल्य, मतलब जहां पर भी पेड़ पौधे होंगे वो एरिया, वो जगह बहुत सुंदर होगी और बहुत ही हमें अच्छा अनुभव देगी। इसका कोई हम मूल्य आंकलन नहीं कर सकते, बट हाँ हम कह सकते हैं कि सौंदर्य हमें मिल रहा है प्रकृति से और पेड़ पौधों से। नेक्स्ट है ऑप्शनल वैल्यू यानी कि विकल्प मूल्य। तो प्रजाति ऐसी भी हो, हो सकती है जो अभी हमने खोजी भी ना हो, अभी हमें उनके बारे में पता भी ना हो, बट हो सकता है आने वाले जमाने में या आने वाले कुछ सालों में उनके महत्व का हमें पता चले। तो वो होता है ऑप्शनल वैल्यू यानी कि विकल्प है हमारे पास। अगर हमारे पास प्रजातियां हैं अलग अलग टाइप की या जैव जो जीव जंतु हैं तो उनसे हम आगे फ्यूचर में चल के बहुत सारा फायदा ले सकते हैं। लास्ट है एनवायरमेंटल सर्विस वैल्यू यानी कि पारिस्थितिक तंत्र का जो मूल्य है वो।
तो पहला है, पहला अप्रत्यक्ष मूल्य है सामाजिक मूल्य, यानी कि सोशल एंड कल्चरल वैल्यू। तो हमारे जो जीवन है उसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे पेड़ पौधों को हम पूजते हैं, हमारे समाज में उनका एक बहुत बड़ा महत्व है और उनसे जो जुड़े ट्रेडिशंस हैं, रिचुअल्स हैं, वो हम एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक तभी पहुंचा पा रहे हैं क्योंकि वो पेड़ कहीं ना कहीं हमारी पृथ्वी पर अभी हैं। जैसे कि अगर हम देखें तो हिंदू समाज में हम मानते हैं कि बरगद का पेड़ एक एक बहुत ही धार्मिक पेड़ माना जाता है। हर मंदिर में हम देखेंगे बरगद का पेड़ होता है और बरगद के पेड़ पर कई सारे जो लोग होते हैं वो ये मानते हैं कि एक वाइट थ्रेड यानी कि वाइट रस्सी को बांधेंगे तो उनकी इच्छाएं पूरी होंगी। तो इस टाइप का जो कल्चरल या सोशल जो मूल्य है वो हमारा इसीलिए है क्योंकि पेड़ पौधे अभी धरती पर उपस्थित हैं। एक और उदाहरण हम तुलसी का देख सकते हैं। तुलसी हर घर में पाई जाती है, इसको पूजा जाता है। तो ये पेड़ इतना हमारे समाज से जुड़ा हुआ है कि हम, हमारे जो भारतवर्ष है उसमें तो हर जगह हम तुलसी की पूजा करते हैं। तीसरा है क्रिसमस ट्री। क्रिसमस ट्री यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदू समाज में ही पेड़ पौधों का महत्व है, बल्कि अलग-अलग समाजों में सब में अलग-अलग धार्मिक रूप से पेड़ पौधे पूजे जाते हैं। तो अगर हम क्रिसमस फेस्टिवल में देखें तो औरोकेरिया नाम का जो पेड़ होता है उसको सजाया जाता है, पूजा जाता है। तो ये जो कल्चर है, परंपरा है, ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जा पा रही है इस पेड़ के होने की वजह से। फिर कई सारे लोग भगवान पर फूल पत्तियां चढ़ाते हैं, जो अगेन पारिस्थितिक तंत्र में उपस्थित जो हमारी जैव विविधता है उसी से हमें मिल पा रहा है। फिर ना सिर्फ पेड़ पौधे बट इवन हमारे जानवर भी पूजे जाते हैं, जैसे कि गाय को हम सेक्रेड और बहुत ही धार्मिक रूप से पूजते हैं। उसी प्रकार सांप की भी पूजा करी जाती है और ऐसे बहुत सारे एनिमल है जैसे आउल को हम पूजते हैं लक्ष्मी की पूजा करने के लिए। तो हम कह सकते हैं कि biodiversity, जैव विविधता हमारे समाज से जुड़ी हुई है। हमारे हमारे समाज में ऐसे कई सारे पेड़ पौधे हैं जो बहुत ही सेक्रेड यानी कि बहुत ही मूल्यवान या बहुत ही इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ये जो सामाजिक मूल्य है वो तभी जा पाता है जब वो पेड़ कहीं ना कहीं उपस्थित हो। तो जैव विविधता का एक और फायदा यह है कि जैव विविधता से हमें नैतिक मूल्य प्राप्त होता है। तो जैव विविधता से हमें कई प्रकार के नैतिक संबंधी मूल्य भी प्राप्त होते हैं। तो हर प्रकार के जीवन का संरक्षण आवश्यक है। ये मूल्य इस प्रकार के व्यवहारिक मुद्दों से जुड़े हैं और हम कह सकते हैं कि मूल्य जियो और जीने दो की धारणा पर आधारित है। तो हम आ, मानते हैं कि मानव जाति का अस्तित्व है, पर वो अस्तित्व तभी रहेगा जब सारे जीव संरक्षित होंगे। तो इस प्रकार जो नैतिक मूल्य है कि हमें सब जीवों को बचाना चाहिए, उनका हमें भला सोचना चाहिए, वो भी जैव विविधता से जुड़ा है। तीसरा है सौंदर्य संबंधी महत्व यानी कि एस्थेटिक वैल्यू। तो जैव विविधता का सौंदर्य अपार है। अब अगर हम देखें कि अगर कहीं पे कोई भी पेड़ पौधा ना हो तो वो भूमि हमें सुंदर नहीं लगेगी। हम ज्यादातर देखते हैं कि जितने भी पर्यटक हैं वो ज्यादातर सुंदर सुंदर जगह पर जाते हैं जहाँ पे बहुत हरा भरा एरिया हो, बहुत ज्यादा पेड़ पौधे हो। तो पेड़ पौधे एक जगह को सुंदर और सुंदर बनाने में भी बहुत महत्व रखते हैं और इस सौंदर्य प्रेम के कारण ही लोग मीलों दूर पर्यटन की दृष्टि से घूमने जाते हैं। तो जैव विविधता के सौंदर्य का ही ये परिमाण है और बल्कि इतनी जैव विविधता अगर होगी तो हम इससे मुद्रा अर्जन यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ भी कर सकते हैं। चौथा है विकल्प मूल्य, यानी कि हमारे पास प्रकृति में उपस्थित जो जीव जंतु हैं उनका चाहे अभी हमें मालूम भी ना हो, चाहे वो अभी खोजे भी ना गए हो, बट वो एक विकल्प के रूप में हमारे पास हमेशा रहते हैं। हो सकता है आने वाले समय में हम किसी पेड़ से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट औषधि का डिस्कवरी कर लें, या हो सकता है हमें अभी हमें किसी पेड़ के बारे में नहीं पता बट आने वाले साल में हमें कुछ कैंसर जैसी भयानक बीमारियों का उपचार उन पेड़ पौधों से मिल पाए। तो पेड़ पौधे होने की वजह से या जीव जंतु होने की वजह से वो विकल्प हमेशा हमारे सामने रहता है। तो पेड़ पौधे या जैव जैव विविधता हमें एक विकल्प मूल्य प्रदान करती है जिसका हम प्रयोग आने वाले सालों में किसी डिस्कवरी, उपचार या किसी अन्य रूप से कर सकते हैं। पांचवा है एनवायरमेंटल सर्विस वैल्यू यानी कि पारिस्थितिक तंत्र मूल्य। तो जो पारिस्थितिक तंत्र होता है वो एक ऐसा एरिया होता है जहां पर जीव जंतु यानी कि जैविक अजैविक घटक एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। जैसे एक जंगल, वहां पर पेड़ पौधे भी होंगे, नदी भी, नदी का पानी होगा, सूर्य की रोशनी भी होगी, मिट्टी भी होगी, तो जैविक अजैविक घटक दोनों पाए जाते हैं। अब अगर ऐसे पेड़ पौधे कहीं पर होंगे या किसी पारिस्थितिक तंत्र में पाए जाएंगे तो डेफिनेटली उससे हमें सारी बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। जैसे पहला है प्रोविजनिंग सर्विस का बेनिफिट, तो हमें सीधे रूप से फल, लकड़ी यानी कि फ्यूल वुड, फाइबर, टिम्बर, ये सब मिलता रहेगा। दूसरा, पेड़ पौधों के होने की वजह से रेगुलेटिंग सर्विस बरकरार रहेगी। रेगुलेटिंग का मतलब है पेड़ पौधे या वन, कहीं पर वन होगा तो वहां पर ऑटोमेटिकली पानी साफ होता रहेगा, कीड़े मकोड़े कम होंगे, क्लाइमेट रेगुलेट होगा, यानी कि हो सकता है वहां पर पेड़ पौधों की वजह से मृदा अपरदन ना हो रहा हो, मिट्टी ना बह के जा रही हो, क्लाइमेट चेंज नहीं होगा, ग्रीन हाउस गैस भी कंट्रोल में रहेंगी। और पॉलिनेशन यानी कि जो जीव जंतु है उनकी वजह से, जैसे बटरफ्लाई होती है वो एक पौधे का पोलन लेकर दूसरे के स्टिग्मा पे डालती है, तो पॉलिनेशन भी बरकरार रहेगा। तो ये रेगुलेटिंग सर्विस हमें इसलिए मिल रही है क्योंकि पेड़ पौधे उपस्थित हैं।
तीसरा, पेड़ पौधों की उपस्थिति से हमें कल्चरल सर्विसेज भी मिलती है, यानी कि पेड़ पौधे इतने जरूरी हैं कि हमें नॉन मटेरियल बेनिफिट्स भी देते हैं। नॉन मटेरियल मतलब जिनको हम छू नहीं सकते बट महसूस कर सकते हैं, ऐसे फायदे, जैसे हमें स्पिरिचुअल बेनिफिट मिलता है, आ, साथ ही साथ हम खुश होते हैं, रिक्रिएशनल बेनिफिट मिलता है, एस्थेटिक यानी कि सौंदर्य बढ़ता है उस स्थान का जहां पर इतने सारे विभिन्न पेड़ पौधे होंगे, और एजुकेशन यानी कि हमें जानकारी मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलती है, हमें हम एक दूसरे को प्रकृति के बारे में समझा सकते हैं अगर पेड़ पौधे होंगे। फिर चौथी जो बेनिफिट हमें प्रकृति या पेड़ पौधों से मिलता है वो बोला जाता है सपोर्टिंग सर्विस, यानी कि ऐसे फैक्टर्स जिनसे तीनों प्रोविजनिंग, रेगुलेटिंग और कल्चरल सर्विस सुचारू रूप से चलती रहे। तो सपोर्टिंग सर्विस में आ जाता है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, यानी कि पानी का जो चक्र है वो चलता रहेगा, न्यूट्रिएंट साइकिल, और भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं जैसे कार्बन का चक्रण, नाइट्रोजन का चक्रण, वो सुचारू रूप से चलता रहेगा जितना हरा भरा या जीव जंतुओं से भरपूर हमारी पृथ्वी होगी। इसके बाद सॉइल फॉर्मेशन, मिट्टी भी ठीक ठीक से बनती रहेगी। तो इतने सारे यानी कि provisioning service, regulating, cultural, supporting service हमें जीव जंतुओं की उपस्थिति से मिलेगी, क्योंकि जितने ज्यादा जीव जंतु होंगे उतना ही अच्छा पारिस्थितिक तंत्र कहा जाएगा। जैव विविधता के महत्व को समझने के लिए हम सेक्रेड ग्रोव्स भी देख सकते हैं। तो कुछ स्थान पर भारत में हम पूरे के पूरे वनों के पैच या वनों के जो एरियाज हैं या हिस्से हैं उनको पूजते हैं। तो ऐसे बहुत सारे जगह हैं जहां पर वृक्षों को पूजा जाता है, जंगल के किसी हिस्से को पूजा जाता है और बहुत ही पवित्र माना जाता है। तो पवित्र उपवन यानी कि सेक्रेड ग्रोव्स स्थानीय समुदाय द्वारा पूजे जाने वाले वनों के हिस्से हैं। भारत में पवित्र उपवनों का महत्व स्थानीय समुदाय की सांस्कृतिक और धार्मिक प्रथाओं में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो जो आदिवासी लोग होंगे या जो उस वन के आसपास पाए जाते पाए जाने वाले जो लोकल स्थानीय समुदाय होते हैं, वो इन वृक्षों को, इन वनों को पूजते हैं और उनकी सांस्कृतिक धार्मिक प्रथाएं भी इस प्रकार आगे चलती रहती हैं। सो सेक्रेड ग्रोव्स बहुत पवित्र उपवन होते हैं और इनकी पवित्रता हम देख सकते हैं कि इंसान की कितनी गतिविधि वहां पर अनु मतलब कितनी गतिविधि अलाउड है। तो हो सकता है कि इंसान की कोई भी गतिविधि ना हो वहां पर अलाउड, तो इंसान की गतिविधि पर अगर पूर्ण प्रतिबंध हो तो ऐसे उपवन भी हमारे देश में देखे जाते हैं। जैसे उदाहरण उत्तर पूर्व भारत में गारो और खासी समुदाय के जो वन है, वहां पर कोई भी इंसान उन वनों को छेड़छाड़ नहीं कर सकता, उन वनों को खराब नहीं कर सकता, वहां का जो संतुलन है उसको बिगाड़ नहीं सकता। वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसे भी वन है जहां पर प्रतिबंध है बट थोड़ा है, जैसे कि मध्य प्रदेश के गोंड समुदाय के वन।
तो भारत में डेढ़ लाख से भी ज्यादा सेक्रेड ग्रूव्स यानी कि पवित्र उपवन पाए जाते हैं। पवित्र उपवनों का बहुत ज्यादा महत्व है। पहला तो महत्व यही है कि जैव विविधता का संरक्षण वहां पर आराम से हो पाता है। तो जब कोई इंसान वहां पर जंगल को खराब करना नहीं चाहेगा तो डेफिनेटली वहां के जो जीव जंतु हैं वो अच्छे होंगे, वहां पे बहुत सारे प्रकार के जीव जंतु होंगे। तो पवित्र उपवन में अनेक प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं जिनको स्थानीय समुदाय संरक्षित करता है। दूसरा, पवित्र उपवन जल के भी बहुत बड़े स्रोत होते हैं। उपवन के कारण तालाब, झरने, नदियां जल से भरी रहती हैं। तो इसी जल को स्थानीय समुदाय अपनी जरूरतों के लिए पूरा कर पाता है। तो जितने हरे भरे जंगल होंगे डेफिनेटली जो जल चक्रण है वो भी उतना ज्यादा होगा, बारिश अच्छी होगी और तालाब, झरने, नदियां भरी रहेंगी। इन तालाब, नदी, झरनों को आराम से स्थानीय समुदाय अपनी जरूरतों के लिए यूज कर सकता है। पवित्र उपवन का एक और महत्व है, वो ये कि मृदा संरक्षित रहती है। मृदा मतलब मिट्टी, सॉइल। तो जहाँ जंगल पूरा अच्छे कंडीशन में होगा तो जो पेड़ होते हैं वो मिट्टी को पकड़ कर बांध कर रखते हैं और मिट्टी को बहने नहीं देते। इसी कारण वहां पर मिट्टी संरक्षित रहती है, चाहे कितनी भी बारिश हो जाए मिट्टी बहकर नहीं जाती। तो वनों के कारण मिट्टी संरक्षित होती है और मृदा अपरदन वहां पर नहीं होता। बट अब इतने इंपॉर्टेंट जो पवित्र उपवन है उनको भी खतरा है। खतरा इसलिए क्योंकि नंबर वन, आजकल जो आध्यात्मिक और पौराणिक विचारों से लोग दूर होते जा रहे हैं और इसी कारण उपवन के महत्व को नहीं समझ पाते। दूसरा, कई बार विकास के लिए जैसे इंडस्ट्रीज, कारखाने या फिर बांध बनाने के लिए या कोई और विकास कार्य करने के लिए उपवनों को काट दिया जाता है। आजकल यह भी देख रहे हैं कि उपवनों की पूजा ना करके लोग मंदिरों में पूजा करने जाते हैं। उपवनों में कुछ घातक प्रजातियां भी पाई जा रही हैं, जैसे कि लेंटाना कमेरा, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा। ये जो प्रजातियां होती हैं ये उपवन को बहुत खतरा पहुंचा सकती हैं। इन घातक प्रजातियों से जैसे अगर हम बात करें लेंटाना कमारा या प्रोसोपिस की, तो ये जो पेड़ हैं ये बहुत खतरनाक केमिकल्स अपनी जड़ों से निकालते हैं, जिनकी वजह से वहां के जो स्थानीय पेड़ पौधे हैं वो उग नहीं पाते। साथ ही साथ ये जो पेड़ है लेंटाना और प्रोसोपिस, ये जो भूमि के अंदर जो जल होता है उसको भी खत्म कर देते हैं। तो ये घातक प्रजातियां हैं, खतरनाक प्रजातियां हैं। आजकल उपवनों में ये प्रजातियां ज्यादा दिखती हैं, जिसकी वजह से वहाँ के जो लोकल प्लांट्स हैं या जो स्थानीय पौधे हैं वो उगने में असमर्थ होते हैं। साथ ही साथ पवित्र उपवन को एक और खतरा है, वो खतरा है कि लोगों का पवित्र उपवन में जाकर अपने लकड़ियां कलेक्ट करना, साथ ही साथ वो चराई के लिए अपने जीव जंतुओं को ले जाते हैं, जिसकी वजह से वहां के जो उपस्थित पेड़ पौधे हैं उन पर असर पड़ रहा है।
अब हम समझेंगे कि ग्लोबल biodiversity क्या है। जो जैव विविधता है वो तीन लेवल पर पाई जाती है। एक तो पूरे पृथ्वी के लेवल पर, तो जब हम पृथ्वी के लेवल पर जैव विविधता को समझते हैं तो इसे भूमंडलीय जैव विविधता यानी कि ग्लोबल biodiversity कहते हैं। दूसरा है नेशनल biodiversity यानी कि स्थानीय राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता। जैसे कि अगर हम भारत की जैव विविधता कहें तो वो होगी नेशनल biodiversity. फिर इससे भी छोटे स्थान पर आ जाती है रीजनल biodiversity यानी कि स्थानीय जैव विविधता। तो पहला है ग्लोबल biodiversity यानी कि भूमंडलीय जैव विविधता। तो अगर हम भूमंडलीय जैव विविधता देखें तो पृथ्वी पर डेढ़ लाख से भी टोटल मतलब डेढ़ लाख से भी ज्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। कुछ प्रजाति बैक्टीरिया, छोटे-छोटे बैक्टीरियाज की होती हैं, कुछ प्रोटोजोआ, कुछ एल्गी, कुछ फंगस, कुछ बड़े पेड़ पौधे, jellyfish, insect, amphibian, reptiles, birds, इन सब की अलग-अलग प्रजातियां पाई जाती हैं। तो हमारी पृथ्वी तो जैव विविधता से समृद्ध है ही, परंतु अगर हम भारत देश की बात करें तो भारत देश को जैव विविधता का सबसे बड़ा देश, आ, आ, मतलब सबसे बड़े देशों में से एक माना जाता है। तो भारत को एक जैव विविधता से समृद्ध राष्ट्र माना जाता है। India ranks 10 among plant rich countries of the world, यानी कि जो पौधों से समृद्ध देश हैं पूरे विश्व के, उसमें से भारत 10वें स्थान पर है। India rank 11th in terms of endemic species of higher vertebrate, यानी कि भारत की भारत को 11वीं पोजीशन मिली हुई है क्षेत्र सीमित प्रजातियों में, यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजाति, जो प्रजाति सिर्फ भारत में ही है और कहीं नहीं है, ऐसी प्रजाति बहुत अत्यधिक है और इसीलिए भारत का स्थान 11वें नंबर पर है क्षेत्र सीमित प्रजातियों के लिस्ट में। India rank sixth among centre of diversity and origin of agricultural crop, यानी कि भारत छठे स्थान पे है उन देशों में जो अगर हम बात करें सेंटर ऑफ ओरिजिन की, यानी कि भारत से ही काफी हद तक पेड़ पौधे शुरू हुए या ओरिजिनेट करे हैं। तो भारत एक जैव विविधता से पूर्ण देश क्यों है? इसके चार, चार कारण है। पहला ये कि भारत में 10 बायोजियोग्राफिकल जोन्स पाई जाती हैं, यानी कि 10 जैव भौगोलिक वर्गीकरण है। दूसरा, भारत में सेंटर ऑफ ओरिजिन है, यानी कि उद्भव के केंद्र है भारत। तीसरा, भारत एक एंडेमिज्म से भरपूर देश है, यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजातियां भारत में बहुत ज्यादा हैं। चौथा, भारत में 4 hotspots हैं, यानी कि भारत में 4 जैव विविधता के सक्रिय क्षेत्र हैं। अब इन 4 पॉइंट्स को हम डिटेल में समझेंगे और देखेंगे कि भारत एक जैव विविधता से पूर्ण देश क्यों है। तो इसका पहला कारण है 10 बायोजियोग्राफिकल जोन्स। बायोजियोग्राफिकल जोन्स वो एरिया होते हैं जिनमें एक तरह की क्लाइमेटिक कंडीशंस देखी जाती हैं। तो भारत में हर एक कोना अपने आप में एक अलग टाइप का क्लाइमेट रखता है। जैसे अगर हम जम्मू कश्मीर में जाएँ तो बहुत ठंड होगी, वहीं डेजर्ट में जाए राजस्थान में तो बहुत गर्मी होगी। तो इतना अंतर है तापमान में, आर्द्रता में, मॉइस्चर में कि हर जगह एक अलग टाइप के जीव जंतुओं ने ओरिजिनेट किया है भारत में। तो 10 जैव भौगोलिक वर्गीकरण भारत का हो चुका है। आइए समझते हैं कि ये 10 जैव भौगोलिक वर्ग कौन-कौन से हैं। तो पहला जो बायोजोग्राफिकल जोन है हमारे देश में वो है ट्रांस हिमालय यानी कि परा हिमालय। तो परा हिमालय हमारे देश का वो हिस्सा है जो जम्मू कश्मीर के एरिया में लाई करता है। जम्मू कश्मीर अत्यंत ठंडा इलाका है और इतनी ठंड में और इतने कम तापमान में हम देखते हैं ज्यादातर कॉनिफरस प्लांट्स वहां पर पाए जाते हैं। साथ ही साथ जो जीव जैसे कि बर्फ तेंदुआ अपने आप को ठंड में भी रख सकता है, तो ऐसे जीव पाए जाएंगे जो ठंड में भी आराम से सरवाइव कर पाए। यहाँ पर एल्पाइन प्लांट्स मिलते हैं, छोटे छोटे प्लांट्स या घास मिलती हैं जो ठंड में सरवाइव कर ले, और हिमालयन बाल्सम जैसे पौधे यहाँ पर पाए जाते हैं। दूसरा जो जैव भौगोलिक वर्ग है वो है हिमालय। दूसरा जो बायोजोग्राफिकल जोन यानी कि जैव भौगोलिक वर्ग है वो है हिमालय। हिमालय दो प्रकार के होते हैं। एक हिमालय हमारे नॉर्थ नॉर्दर्न स्टेट्स में लाई करता है, जैसे कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड। वहीं दूसरी ओर उत्तर पूर्वी इलाकों में भी हिमालय पाए जाते हैं। तो हिमालय पर्वत में तापमान काफी कम होता है और हिमालयाज में हम प्रजाति देखते हैं जैसे कि पाइन ट्री, चीड़ के पेड़ बहुत पाए जाएंगे, मस्क डियर यानी कि हिरण और रोडोडेंड्रॉन यहाँ पर पाया जाता है। तीसरा जो एरिया है बायोजोग्राफिकल जोन वो है मरुस्थल। तो भारत में अगर हम देखें कि इतना गर्म इलाका भी है राजस्थान हरियाणा की साइड कि वहां पर इतनी गर्मी पड़ती है और बहुत ही अलग टाइप की प्रजाति जैसे कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, चिंकारा और ऊंट पाया जाएगा। तो इन जो प्रजातियां हैं ये सारी प्रजातियां ऐसी हैं जो अपने अंदर काफी हद तक पानी को संरक्षित कर सकती है। सेम वे मरुस्थल में हम देखेंगे कि, कि छोटे कांटेदार पौधे जैसे कैक्टस बहुत अच्छे से सरवाइव कर पाता है। चौथा बायोजोग्राफिकल जोन है सेमी एरिड रीजन यानी कि उपोषण स्थल। Semi arid region Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh का इलाका है और कुछ हद तक हरियाणा, पंजाब का भी हिस्सा इसमें आता है। सेमी एरिड रीजन में तापमान ज्यादा है और बारिश थोड़ी कम होती है। इस क्षेत्र में एशियाटिक लॉयन यानी कि शेर, चिंकारा जैसी प्रजातियां पाई जाती हैं। पांचवा जो जैव भौगोलिक वर्ग है वो है वेस्टर्न घाट। तो वेस्टर्न घाट में कई सारे स्टेट्स आ जाते हैं जैसे कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, गोवा और इस स्थान पर हम प्रजाति पाते हैं सदाबहार जंगल देखने को हमें मिलता है। सदाबहार जंगल की प्रजातियां बहुत पाई जाती हैं। लॉयन टेल मका जैसी क्षेत्र सीमित प्रजाति भी यहाँ पर होती है। वहीं इस जंगल में हम हाथी को भी देख पाते हैं।
छठा जैव भौगोलिक वर्ग है डेक्कन प्लेटू यानी कि दक्कन के मैदान। दक्कन के मैदान में एरिया आ जाता है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु का। और यहाँ पर पतझड़ी वन पाए जाते हैं, यानी कि ऐसे वन जिनकी पत्तियाँ एक सीजन में झड़ जाती हैं वो यहाँ पर उपस्थित होते हैं। हिरण भी बड़े कॉमन यहाँ पर दक्कन के मैदान में पाया जाता है। सातवां जो जैव भौगोलिक वर्ग है वो है गैंजेटिक प्लेन यानी कि गंगा का मैदान। ये वो इलाका है जो बहुत फर्टाइल है क्योंकि गंगा यहाँ पर बहती है और इस इलाके में हम उत्तर प्रदेश का हिस्सा, कुछ हद तक बिहार का, वेस्ट बंगाल के हिस्से को इंक्लूड करते हैं। तो गंगा के मैदान में क्योंकि गंगा बहती है तो हम बहुत सारे कृषि के क्रॉप्स को देख सकते हैं, जैसे कि गन्ना यहाँ पे बहुत मिलता है, हाथी और भैंस जैसे डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स भी यहाँ पर मिलते हैं। आठवां जैव भौगोलिक वर्ग है समुद्र तट, जिसमें आता है उड़ीसा, बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु का हिस्सा। इस एरिया में कोस्टल स्पीशीज जैसे मैंग्रोव ट्री पाए जाते हैं और मछलियां बहुत होती हैं। नौवां जो जैव भौगोलिक वर्ग है वो है उत्तर पूर्वी भारत। इसमें स्टेट्स जैसे कि आसाम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड ये सब आ जाते हैं। उत्तर पूर्वी भारत की जो जैव विविधता है वो बिल्कुल अलग है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा बारिश होती है और हम देखते हैं कि जैव विविधता से परिपूर्ण ये एरिया है, इसलिए यहाँ एक सिंग का गेंडा, ऑर्किड बहुत ज्यादा मात्रा में दिखते हैं। साथ ही साथ बैम्बू और बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर दसवां जो जैव भौगोलिक वर्ग है वो द्वीप यानी कि अंडमान निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप आइलैंड। इन दोनों आइलैंड पे हम कोस्टल स्पीशीज यानी कि मेरीन स्पीशीज प्रजातियां देखेंगे, जैसे कि कोरल्स यहाँ पर बहुत मिलते हैं, यहाँ पर मैंग्रोव पेड़ भी पाए जाएँगे और साथ ही साथ नारियल के वृक्ष भी बहुत मात्रा में होते हैं। तो भारत एक जो समृद्ध देश है जैव विविधता में, वो इसलिए क्योंकि भारत का हर हिस्सा बिल्कुल अलग है, हर हिस्से में बारिश की मात्रा अलग है, हर हिस्से का क्लाइमेटिक कंडीशन अलग है और इसीलिए वहां पर एक अलग टाइप की जैव विविधता, जीव जंतु, पेड़ पौधे पाए जाते हैं। दूसरा जो कारण है भारत के समृद्ध होने का जैव विविधता में वो है सेंटर ऑफ ओरिजिन यानी कि उद्भव का केंद्र। यानी कि भारत में ऐसे कई सारे प्लांट्स हैं जो भारत से ही उगे हैं, शुरू हुए हैं, जैसे कि चावल। चावल तो आजकल पूरे विश्व में खाया जा रहा है, बट अगर इसका ओरिजिन देखें कहाँ पे ये सबसे पहले उगा, तो वो जो एरिया है वो भारत ही है। भारत में सबसे पहले उगा, फिर यहाँ से लोग दूसरे देशों में गए, जैसे कि जापान की ओर गए, चाइना की ओर गए, तो वहां पर ये चावल बहुत फैल गया। फिर वहीं हम देखते हैं कि धीरे धीरे चावल भारत से यूरोप की साइड भी बहुत फैलने लग गया। बट अगर हम चावल का ओरिजिन देखें तो वो भारत से ही हुआ है।
सेम वे भारत में बैंगन का भी ओरिजिन हुआ है और काली मिर्च जैसे स्पाइसेस का भी ओरिजिन हुआ है। इसी वजह से भारत में जैव विविधता बहुत ज्यादा है, क्योंकि जब पेड़ पौधों का ओरिजिन ही भारत है तो वहां पर जेनेटिक biodiversity उन पेड़ों की बहुत ज्यादा होगी, यानी कि जीन लेवल पर, अनुवांशिक स्तर पर आ, काली मिर्च की काफी सारी वेराइटीज मिलेंगी। सेम वे चावल की बहुत सारी वेराइटीज हमें यहाँ पे मिलती है। कुछ चावल बड़े होते हैं, कुछ चावल छोटे होते हैं, कुछ पीले चावल होते हैं, व्हाइट कलर के चावल होते हैं। तो ऐसे जो विविधता है वो बहुत ज्यादा होती है इस एरिया में जहां पर कोई पेड़ पौधा ओरिजिन ओरिजिनेट हुआ हो। नेक्स्ट जो कारण है भारत के जैव विविधता से समृद्ध होने का वो है endemic species. तो भारत में क्षेत्र सीमित प्रजातियां बहुत पाई जाती है, यानी कि ऐसी प्रजातियां जो सिर्फ यहीं है, एक ही स्थान पर है और कहीं नहीं मिलेंगी विश्व में, वो बहुत ज्यादा हैं। तो भारत में कई हिस्सों में हम देखते हैं कि एंडेमिज्म बहुत ज्यादा है, क्षेत्र सीमित प्रजातियां बहुत ज्यादा हैं। तो ऐसी प्रजातियां जो पृथ्वी पर सिर्फ एक ही स्थान पर पाई जाएं उनको क्षेत्र सीमित प्रजातियां कहा जाता है। जैसे कि लॉयन टेल मका नाम का ये जो जीव है ये सिर्फ वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट में ही भारत में मिलता है और किसी भी विश्व के किसी कोने में नहीं मिलता। इसी प्रकार शेर जो है एशियाटिक लॉयन वो सिर्फ भारत के गिर नेशनल पार्क में गुजरात में है और कहीं किसी विश्व में नहीं है एशियाटिक लॉयन। उसी प्रकार नीलगिरी थार, नीलगिरी थार का ना, नाम का जो जीव है वो सिर्फ तमिलनाडु या साउथ india में मिलता है और कहीं विश्व में नहीं मिलता। तो क्षेत्र सीमित प्रजातियां होने की वजह से ही समृद्धता जैव विविधता की बढ़ जाती है। चौथा कारण भारत के समृद्ध होने का जैव विविधता में है फोर hotspots ऑफ biodiversity, यानी कि biodiversity के चार मेन सक्रिय क्षेत्र भारत में हैं। तो जैव विविधता के सक्रिय क्षेत्र यानी कि जो hotspot होते हैं वो ज्यादातर ट्रॉपिकल एरियाज में पाए जाते हैं, यानी कि ऐसे एरियाज जो भारत जो विश्व में इक्वेटर के पास हैं वो एरिया में क्लाइमेटिक कंडीशन, टेम्परेचर, आर्द्रता सब अनुकूल होता है और इन एरियाज में अब हम देखते हैं कि जैव विविधता बहुत ज्यादा है, यानी कि इक्वेटर के पास बहुत ज्यादा जैव विविधता होती है। भूमध्य रेखा जो भारत पूरे विश्व की है उसमें जैव विविधता बहुत ज्यादा होती है सही प्रकार के तापमान, वर्षण और आर्द्रता होने की वजह से। तो भारत एक जैव विविधता से पूर्ण देश है, पर जो और देश है वहां पर भी जैव विविधता काफी है, जैसे मदागास्कर, कैरेबियन एरियाज एक्सेट्रा। तो वो क्षेत्र जहां प्रजातियां अधिक प्रचुरता में हो और क्षेत्र सीमित ज्यादा हो तो वो एरिया कहा जाएगा जैव विविधता का सक्रिय क्षेत्र। तो जैव विविधता के सक्रिय क्षेत्र शब्द को नॉर्मन मेयर नाम के साइंटिस्ट ने दिया था 1988 में। और नॉर्मन मेयर नाम के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कुछ आधार बताया था कि जैव विविधता के सक्रिय क्षेत्र के कुछ आधार हैं। पहला आधार यह है कि हम उसी क्षेत्र को जैव विविधता का सक्रिय क्षेत्र कह सकते हैं जहां कम से कम 1500 यानी कि 0.5 परसेंट पौधों पौधे की क्षेत्र सीमित प्रजातियां पाई जाएं।
दूसरा, उस क्षेत्र में 70 प्रतिशत से अधिक भाग को कुछ ना कुछ खतरा हो। तो भारत में चार hotspot यानी कि सक्रिय क्षेत्र पाए जाते हैं, जिसमें पहला है हिमालय। हिमालय उत्तर भाग में भी मिलता है जहाँ पर हमारा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड का हिस्सा है, और साथ ही साथ नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्व के हिस्से में भी हिमालय पर्वत पाए जाते हैं और यहाँ पे जैव विविधता बहुत ज्यादा है। दूसरा वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट में भी जैव विविधता बहुत ज्यादा पाई जाती है। इसमें महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला वाला इलाका आ जाता है। तीसरा है इंडो बर्मा। इंडो बर्मा में हम भारत का नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा और द्वीप से अंडमान वाला हिस्सा इंक्लूड करते हैं। चौथा है सुंदालैंड। सुंदालैंड में भारत से निकोबार आइलैंड और भी अन्य देश शामिल होते हैं। तो भारत से सुंदालैंड का हिस्सा है निकोबार। पहला हिमालय। तो हिमालय जो hotspot है, it stretch in an arc over 3000 kilometre in north Pakistan, Nepal, Bhutan, north west and north east states of India. यानी कि हिमालय पर्वत जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, नॉर्थ वेस्ट भाग में शामिल है और नॉर्थ ईस्ट ऑफ india में भी पाए जाते हैं। हिमालय पर्वत रेंज लगभग सात लाख पचास हजार किलोमीटर स्क्वायर तक पाई जाती है और दो हिस्सों में होती है, एक ईस्टर्न हिमालयाज और दूसरा वेस्टर्न हिमालयाज, यानी कि पूर्वी हिमालय जो कि उत्तर पूर्व की साइड है और वेस्टर्न हिमालयाज यानी कि उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर वाला Himalaya. The geographic position, physiography, climatic and altitudinal variation have contributed to high level of plant diversity and endemism. तो इन हिमालय पर्वत में जो हम जैव विविधता ज्यादा देखते हैं वो इसलिए देखते हैं क्योंकि यहाँ पर क्लाइमेट बहुत अलग है, इनकी जो ज्योग्राफिकल जो पोजीशन है वो बहुत अलग है और ऊपर ऊंचाई से भी बहुत ज्यादा पशु पक्षियों में विभिन्नता आ जाती है। इन हिमालय पर्वत में हम एंडेमिज्म यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजातियां भी बहुत अधिक मात्रा में देखते हैं। दूसरा जो हमारा hotspot है वो है भारत का वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट extend along 1700 kilometre square strip of forest. तो ये जो पश्चिमी घाट है 17,000 किलोमीटर स्क्वायर का जंगल है जो महाराष्ट्र में, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल में पाया जाता है। इसमें 40% यानी कि 40% से अधिक endemic species यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजातियां जो सिर्फ वेस्टर्न घाट में मिलती हैं, पूरे विश्व में और कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर 62% एम्फीबियन पाए जाते हैं। एम्फीबियन मतलब फ्रॉग्स, टोड एटसेट्रा। लिजर्ड्स यानी कि छिपकलियों की भी 50% प्रजातियां वेस्टर्न घाट में पाई जाती हैं। ना तीसरा जो हिस्सा है वो है इंडो बर्मा। इंडो बर्मा में म्यांमार, थाईलैंड, वियतनाम जैसे देश भी हैं और भारत का नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्वी हिस्सा और अंडमान द्वीप भी शामिल है।
सो इंडो बर्मा जो hotspot है वो लगभग तेईस lakh seventy three thousand kilometre square तक फैला हुआ है। इसमें बहुत सारा एरिया इंक्लूडेड है, जैसे कि ईस्ट बांग्लादेश का, नॉर्थ ईस्ट india का, Myanmar, China, Laos, Cambodia, Vietnam, Thailand, Malaysia जैसे देश भी हैं। पर भारत से हम कह सकते हैं कि दो जगह हैं, एक तो नॉर्थ ईस्ट भारत यानी कि जैसे असम, मेघालय, मणिपुर वाला एरिया और अंडमान आइलैंड इसमें शामिल है। यहाँ पर अलग-अलग टाइप के पेड़ पौधे मिलते हैं, मिक्स्ड वेट एवरग्रीन पौधे, सूखे सदाबहार पौधे, डेसिडुअस यानी कि पतझड़ी वन, जंगल, श्रब लैंड यानी कि श्रब झाड़ी वाले एरियाज, वुडलैंड्स यहाँ पर बहुत मिलते हैं। In addition to wide variety of distinctive localized vegetation, uh, Indo-Burma also include flood plains. So यहाँ पर हम ऐसे भी देखते हैं नम भूमि वाले जगह जैसे मैंग्रोव यहाँ पर बहुत पाया जाता है इंडो बर्मा में। साथ ही साथ uh, कुछ स्वैम्स दलदल वाले इलाके भी हैं, कुछ घास क्षेत्र भी हैं, ग्रासलैंड्स भी हैं। तो जो इंडो बर्मा वाला एरिया है वो है तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर और देश में और देश भी इसमें शामिल है जैसे म्यांमार, थाईलैंड, वियतनाम, पर भारत से नॉर्थ ईस्ट india और अंडमान आइलैंड इसका भाग है। नेक्स्ट है सुंडालैंड। सुंडालैंड में हम देखें तो फिलीपींस, सिंगापुर, इंडोनेशिया जैसे देश हैं, बट भारत का जो निकोबार द्वीप है वो भी इसमें शामिल होता है। तो जैव विविधता का एक सक्रिय क्षेत्र भारत में है सुंदालैंड। सुंदालैंड में देश हैं जैसे कि Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei, Philippines, पर हमारे देश का निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड भी इसमें शामिल है। सो सुंदालैंड biodiversity यानी कि जैव विविधता से परिपूर्ण है। इसमें ढाई हजार से भी ज्यादा वेस्कुलर प्लांट्स पाए जाते हैं। वेस्कुलर प्लांट्स मतलब जिनमें पानी जाइलम के थ्रू जाए और फ्लोएम हो खाने के लिए। पंद्रह हजार से भी ज्यादा यहाँ पर अलग-अलग टाइप की प्रजातियां मिलती हैं। सुंदरलैंड जैव विविधता से पूर्ण एरिया है। यहाँ पर, पर कुछ खतरा भी है, जैसे रबर का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है यहाँ पे, पेपर पल्प यानी कि कागज बनाने के लिए काफी सारे जंगल काटे जाते हैं और भी इलीगल तरीके से, गैरकानूनी तरीके से जंगलों का नाश किया जा रहा है। जैव विविधता को स्थानीय लेवल पर भी यानी कि स्थानीय स्तर पर भी नाप सकते हैं। तो जब जैव विविधता को हम बहुत छोटे इलाके या क्षेत्रों में नापने की कोशिश करते हैं तो उसको हम रीजनल biodiversity यानी कि स्थानीय जैव विविधता कहते हैं। अब ये जो रीजनल biodiversity है ये कई सारे पैरामीटर्स या इक्वेशन से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो रीजनल या स्थानीय जैव विविधता के लिए हम अल्फा समृद्धता, दूसरा बीटा समृद्धता और तीसरा गामा समृद्धता का प्रयोग करते हैं।
तो अल्फा समृद्धता का मतलब ये होता है कि किसी एक समान स्थान में कितनी प्रजातियां हैं वो सब प्रजातियां मिलकर अल्फा समृद्धता को दर्शाती हैं। जैसे यहाँ पर हम चार विभिन्न प्रकार की प्रजातियां देख रहे हैं, तो इस क्षेत्र के जो अल्फा समृद्धता होगी वो चार प्रजाति होंगी उस क्षेत्र की। तो अल्फा समृद्धता मतलब एक स्थान पर पाई जाने वाली विभिन्न प्रजातियां। दूसरा जो पैरामीटर हम यूज कर सकते हैं वो है बीटा रिचनेस। बीटा रिचनेस का मतलब होता है किसी पर्यावरण मापक से विभिन्न होने वाली आवासीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली जीवों की विभिन्नता। यानी कि अगर कोई दो आवासीय क्षेत्र हैं जो आपस में किसी एक पर्यावरण मापक से डिफर करते हैं या अंतर रखते हैं, जैसे यहाँ पर एक एरिया या एक इलाका है पहाड़ के नीचे का और दूसरा इलाका है पहाड़ की ऊंचाई पर, तो ऊंचाई से दोनों इलाके अंतर रखते हैं। अब इन दोनों इलाकों की अगर हम जैव विविधता को देखें तो वो होगी बीटा समृद्धता, यानी कि ऊंचाई के साथ साथ कैसे जैव विविधता चेंज हो रही है, अगर हम इसको नापने की कोशिश करते हैं तो वो बीटा समृद्धता कहलाई जाती है। तो यहाँ पर फुटहिल ऑफ हिमालयाज यानी कि पर्वत के नीचे वाले क्षेत्र में अगर हम काउंट करें तो कितनी प्रजातियां हमें दिखाई दे रही हैं, ये टोटल चार दिख रही हैं हमको। और अगर हम ऊंचाई पर सबसे टॉप वाले एरिया पे हिमालय पर्वत का अगर हम देखें तो सिर्फ एक प्रजाति हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो इसका मतलब यह है कि ऊपर यानी कि ऊंचाई के साथ साथ प्रजातियों की संख्या कम होती जा रही है। इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं बीटा समृद्धता की मदद से। तो बीटा समृद्धता है जो समृद्धता नीचे है पहाड़ के और जो समृद्धता ऊपर है उसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो चार प्रजातियां नीचे है और एक ऊपर है, तो बची तीन प्रजाति। प्रज, तीन प्रजातियां अंतर रख रही हैं जैसे जैसे हम पहाड़ के ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं। तो बीटा समृद्धता किसी पर्यावरण मापक, यहाँ पे पर्यावरण मापक है ऊंचाई पहाड़ की, उससे विभिन्न आवासीय इलाके यानी कि एक नीचे यहाँ पर और एक कम ऊंचाई पे एक ज्यादा ऊंचाई पे, तो उन दो आवासीय क्षेत्रों में जो जैव जीवों की विभिन्नता है उसी को हम बीटा समृद्धता बोलते हैं। पर ना सिर्फ ये पहाड़ की ऊंचाई हो सकती है, बट हो सकता है हम कहें समुद्र की गहराई से कैसे कैसे प्रजातियां चेंज हो रही हैं या अंतर रख रही हैं, उसको नापने के लिए भी हम बीटा समृद्धता का ही प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है गामा समृद्धता। गामा समृद्धता मतलब बिल्कुल ही अलग भौगोलिक इलाकों पर जो प्रजातियां पाई जाती हैं उनकी कैसे वृद्धि हो रही है, जो बिल्कुल ही अलग भौगोलिक स्थान है उनपे उनमें कैसे प्रजातियों का अंतर है उसको नापने के लिए हम गामा समृद्धता का प्रयोग करते हैं। जैसे ये पृथ्वी है, पृथ्वी के पोल पर यानी कि ध्रुवीय इलाकों में कम प्रजातियां होंगी क्योंकि वो बहुत ठंडा इलाका है। तो जैसे सपोज ये पोल का हमने कैलकुलेट किया कितनी प्रजातियां हैं तो एक पाई गई। वहीं हम इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा पे अगर कैलकुलेट करें तो बहुत ज्यादा बारिश होने के कारण, आर्द्रता ज्यादा होने के कारण यहाँ पे प्रजातियों की संख्या ज्यादा है। तो अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करें तो टोटल छह हमें प्रजातियां दिख रही है।
तो गामा समृद्धता का मतलब है बिल्कुल दो अलग अलग भौगोलिक स्थान, जैसे इस उदाहरण में हमने लिया ध्रुवीय स्थान और भूमध्य रेखा का स्थान। तो गामा हो गई एक स्थान से दूसरे में कितना परिवर्तन है प्रजातियों को लेकर। तो एक पोल पर एक प्रजाति है और दूसरा भूमध्य रेखा पर छह है। इन दोनों का अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ जाएगा पाँच प्रजाति, यानी कि पाँच प्रजातियों का अंतर है दो भौगोलिक स्थानों पर। तो इसी को हम गामा समृद्धता कहते हैं। तो रीजनल लेवल पर हम अल्फा, बीटा और गामा समृद्धता का प्रयोग करते हैं वहाँ की प्रजातियों को नापने के लिए। तो इस चैप्टर में हमने जैव विविधता की परिभाषा और उसके स्तर को समझा। साथ ही साथ हमने देखा कि भारत एक बहुत जैव विविधता से पूर्ण देश क्यों है और जैव विविधता का क्या महत्व है। अगले भाग में हम समझेंगे कि जैव विविधता को क्या-क्या खतरा है, साथ ही इसको कैसे संरक्षित किया जा सकता है और भारत में कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट स्कीम्स या गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं जो हमारे पर्यावरण और जैव विविधता को संरक्षित करने के लिए योगदान दे रहे हैं। Thank you.